आपका आज की इस पत्रकार वारता में स्वाधत है आपने अपना बहुमुल्या समय व्यस्त चुनावी कारेक्रमों में से निकाला आपका मैं धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ आज की इस प्रेस वारता में सिटी कॉंग्रस के अध़क्ष शरी देविदास शैन्शा जी हैं इनका भी मैं स्वागत करता हूँ धन्यवाद करता हूँ जैसा कि आप जानते हैं देश में लोकतंतर के इस परव में लोकसवा के आम चुनावाँ का डंका बच चुका है और प्रथम चरन के चुनाव कल होने जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश में अंतिम चरन में चुनाव हैं लेकिन इन चुनावाँ में जो हिमाचल की उच राजनेतिक परमपराएं हैं भाजपा ने उन परमपराओं को कलंकित किया है पूरे मुख्या मंत्री श्री जैराम ठाकुर जी दिन में सपने देख रहे हैं और इस प्रेस वारता के माध्यम से कांग्रस से विद्रो करके बाजपा में गए छे विधायकों से भी मेरे दो मुख्या प्रशन हैं जो मैं उनके बीच रखूंगा और उनसे जबाब चाहूंगा साथियो जैसा कि मैंने कहा कि हिमाचल प्रदेश में देश की राजनिती में पहाड की संस्कृती हमेशा अदर्शों की रही और यहां ऐसी परंपराएं रही कि लोक तंतर को मजबूत करने में शायद देश में भी हिमाचल प्रदेश का अपना एक इदिहास रहा जहां तक डेमोक्रेसी की बात है पूरे विश्व में हिमाचल प्रदेश का मलाना गाउं जो है वो पहला ऐसा गाउं था जहां पर लोकतंत्रिक ब्यवस्था की स्थापना जो है वो सदियों पहले हुई जब अभी विश्वब में लोकतंत्र स्थापन भी नहीं हुआ था हम उस परंपरा का निर्वहन करने वाले वाहक हिमाचल के राजनितिग्या जाने जाते थे लेकिन जिस तरह से भारतिय जन्ता पार्टी ने शेय दे कर चुने हुए बहुमत की सरकार को तोड़ने की नाकाम कोशिश की यह हिमाचल की राजनिती में एक कलंकित अध्याय के रूप में जाना जाएगा और आने वाली पीडी के लिए ये एक ऐसा अध्याय होगा जिसको सुनकर जिसको पढ़कर जिसको समझकर हमारी आने वाली पीडी भी के आगे हम लोग शर्मसार महसूस करेंगे के ही माचल परदेश में एक चुने हुए लोगतंतर की सरकार को इस तरह से गिराने की कोशिश होई हर रोज आप सुन रहे हैं के पूरो मुख्य मंत्री श्री जैराम ठाकुर जी आए दिन ब्यानवाजी कर रहे हैं के चार तारीक को जब परिनाम आएंगे तो सरकार गिर जाएगी मैं तो हरान हूँ जिस पार्टी में शांता कुमार जी जैसे प्रेम कुमार धोमल जी जैसे जो हैं दूर दर्शी सोच रखने वाले नेता रहे हों उस पार्टी की कमान इतने हलके स्तर के उपर पहुँच गई हो के उनका अपना गनित भी जो है वो सही नहों भारतिय जन्ता पार्टी के 25 विधायक हैं और 6 सीटों पर चुनाव हो रहा है अगर ये 6 की 6 सीटें जो की असंबव है ये लोग जीतेंगे क्योंकि कांग्रस जीतने जा रही है लेकिन एक मिनट के लिए अगर मान लें कि ये 6 की 6 भी जीतें तब भी ये 31 होते हैं और सरकार बहुमत की सरकार बनाने के लिए आंकडा 35 चाहिए और वर्तमान में जो विधायकों की संख्या है 62 उसके हिसाब से 31 चाहिए जबकि हमारे पास 34 विधायक ये जनता की जन भावनाओं को खरीदने वाले लोग जन भावनाओं के खरीदार उनका सौदा करने वाले सौदागर आज किस तरह पूरे लोकतांतरिक वेवस्ता को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं ये दुर्भाग्या पूरण है और मैं इनसे यही कहना चाहूंगा राजनिती आती जाती है सत्ता आज हमारे पास है कल जनता दूसरे आदमी के पास सौपती है लेकिन जो स्वस्त परंपराएं हैं राजनिती की वो बनी रहनी चाहिए जो अदर्श है वो बने रहने चाहिए और जनता को गुम्रा करके आप किस बिना पर कह रहे हैं कि सरकार गिर जाएगी यकीन मानिये ये सरकार पांच साल मुकम्मल करेगी इनके पास ना बहुमत का आंकड़ा है और ना ही ये इस डंक से सरकार को गिरा सकते हैं ये बहुत दुर्भागया पूरन है कि जनता के बीच ये मैं तो कहूंगा कुतर्क देकर वोट मानने की कोशिश जो है वो भारतिय जनता पार्टी कर रही है जो छे बागी विद्रोही भारतिय जनता पार्टी में गए हैं मेरे उनसे दो प्रशन हैं हिमाचल परदेश में जब पिछले चुनाब हुए थे तो कांगरस ने दस गरंटियों की बात की थे और ये जो छे के छे लोग कांगरस से जीत कर आये थे इन लोगों ने कि ओपिएस के मुद्दे पर पुरानी पेंशन बहाली के मुद्दे के उपर और महिलाओं को जो पंद्रह सो पंद्रह सो रुप्या देना था उसके मुद्दे पर चुनाब जीता था मैं पूछना चाहता हूँ इन भारत्य जनता पार्टी के वर्तमान परत्याशियों से के इनका ओपिएस के उपर अब क्या स्टेंड है क्या ये ओपिएस का समर्थन करते हैं या जिस तरह भारत्य जनता पार्टी ओपिएस की विरोध करती है ये लोग भी उसका विरोध करत हैं यह जंता के बीच स्पष्ट करें कि उनका इसके बारे में क्या स्टेंड है जो महिलाओं के लिए हमने पंद्रा सो रुपेद प्रतीमा तै किया जिसकी शुरुआत जो है वो हम लॉल्स पीती से कर चुके हैं और जिसको रोकने के लिए भारतिय जंता पार्टी ने पूरी कोशिश की चुनावा योग के पास शिकायट की लेकिन चुनावा योग ने फौरुम बरने के लिए इजाज़त दे दी क्यूंकि यह चल रही प्रक्रिया है उसको बीच में नहीं रोका जा सकता है रानी इस बात की है कि भारतिय जंता पार्टी करें तो शिष्टा चार को कि दूसरा करें तो ब्रश्टा चार क्योंकि आपने देखा होगा लोगसभा चुनावां से पहले पिछले लोगसभा चुनावां के बीच में किसानों को दो-दो-हजार उपया मोधी सरकार ने दिया था वो कर सकते हैं लेकिन कांग्रस को रोकने की कोशिश जो है वो यह कर रहे हैं इससे यही ग्यात होता है कि जिस तरह से भारतिय जंता पार्टी OPS के खिलाफ है उसी ढंक से भारत्य जनता पार्टी महिला विरोधी भी है इन्होंने महिलाओं को जो पैसे अभी आने थे उसको रोकने का कुप प्रयास किया है जबकि ये नहीं रुकेगा हमने कहा है कि हमारी सरकार चुनाव खत्म होने के बाद इन महीनों के भी पैसे जो है वो इकठे जो है वो महिलाओं को देगी तीसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से किसान विरोधीर वय्या पिछले दस सालों में भारत्य जनता पार्टी मोधी सरकार ने अपनाया ये बहुत हैरानी की बात है कि देश के 20-21 बड़े घ्रामों का 16 लाख करोड रुपया बैंकों का मुआफ किया जया मोधी सरकार द्वारा 16 लाख करोड और किसान क्या मांग रहा था अपनी फसल का उचित मूल्या मांग रहा था वो दस अजार बीस अजार पचास अजार एक लाक ज्यादा से ज्यादा दो लाक तक के रिन की मुआफी चा रहा था लेकिन उसके बदले में उनको गोलियां दी पलेट गन से उनको मारा साथ सो किसान मर गए लेकिन इस सरकार के कोई ध्यान इसोर नहीं दिया इनकी संवेदनाय जागरित नहीं हुई कि जहां आप बड़े घ्रानों का सोला लाक क्रोड रुपया बैंकों का मौफ कर सकते हैं वहां आप किसानों का अगर एक डेड़ लाक क्रोड रुपया माफ करना हो उसके प्रती ये सरकार जो है वो संवेदल शील नहीं थी ये पिछले दस सालों में जग जाहिर हुआ है कॉंग्रेस सरकार ने कॉंग्रेस पार्टी ने हमारे नेता राहूल गार्दी जी के नितित्वा में जो पांच न्याए गरंटियां दी है और उनमें पांच न्याए गरंटियों में चाहे वो युवाओं की गरंटी हो श्रमिकों के लिए हो महिलाओं के लिए हो किसानों के लिए हो इन सब में पांच-पांच मुख्या बिंदू हैं जिनके उपर हमने क काम किया है और किसानों के लिए जो हमारी गरंटी है उसमें स्पश्क तोर पर कहा गया है कि हम किसानों के जो मिनिवम स्पोर्ट स्पोर्ट्स प्राइज है नियुंतन समर्थन मूल्या उसको कानूनी अमली जामा पहना कर लागू करेंगे दूसरी बात कि किसान मुआफी रिण आयोक का गठन किया जाएगा तीसरी बात कि जो GST है किसानों के उपर देखिए ये भी सरकार का एक ऐसा फैसला है मुझे ये कहने में कोई अधिष्योक्ती नहीं है कि इस सरकार के सारे नियम कानून प्रावदान मात्र बड़े लोगों के लिए बनाये गरीबों के लिए आम आद्मी के लिए चोटे बैपारी के लिए ब्रोजगारों के लिए इस सरकार में कोई कानून जो है वो नहीं बनाया इसका उधारन है आप देखिए एक अगर डाइमंड है तो हीरे के ऊपर GST तीन प्रतिशत है और एक किसान ने अगर ट्रेक्टर लेना है क्रिशी उपकरन लेने हैं तो उसके उपर GST 28 परसेंट है तो एक किसान जो अनगाता जो देश की करंधार है उसके करणों के उपर GST 28 प्रतिशत और बड़े लोगों की खरीद के जो चीजें हैं उनके उपर जो GST है वो तीन प्रतिशत इस चीज के उपर भी हमने फैसला लिया है कि उस किसान ने आये गरंटी में हम किसानों के उपर जो GST ہے क्रिशी उपकरनों के उपर उसको छत्म करेंगे यही नहीं जो स्वामी नाधन जी की रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को भी लागू किया जाएगा और क्रिशी उतपादों पर GST खत्म की जाएगी यही नहीं जो फसल नुक्सान के भीमा योज जिसमें अर्बों का कंपनियों ने फाइदा उठाया है। उसमें कॉंग्रस ने नीति गत फैसला लेकर नियाय कानून में ये बात कही है कि जिस भी किसान का फसल खराब होगी उसको 30 दिन के अंदर अंदर मुआपजा जो है वो दिया जाएगा। ये और साथ ही जो आयात निर्यात निती है उस निती को किसानों के संदरब में उप्योगी और किसान जिसे फार्मर्स फ्रेंडली कहते हैं उस डंक से उसको बनाया जाएगा। साथियों एक और चीज जो भारत्य जनता पार्टी ने इन चुनावाओं में की मैं थोड़ा सा दो महीने पीछे ले जाना चाहता हूं। दो महीने पहले भारत्य जनता पार्टी सरकार ने मोधी सरकार ने अपना एक आंतरीक सर्वे करवाया जिस सर्वे रिपोर्ट में आया कि भारत्य जनता पार्टी को 171 सीटें प्राप्त हो रही हैं। उस चीज से निप्टने के लिए इस सरकार ने क्या तरीका अपनाया कि एक जूठा परचार का हाइप क्रेट किया कि अब की बार 400 पार ताकि जन भावनाओं को प्रवावित करकर हम ऐसा महौल बनाएं जिससे की देश में ये संदेश जाए कि बारत्य जनता पार्टी तो 400 पार जा रही हैं। और इस काम के लिए कौन लोग लगाए हैं। धनबल, इडीबल, सीबी आईबल इन सब को लगाकर ऐसा प्रवाव पैदा करने की कोशिश की कि भारत्य जनता पार्टी जो है वो अब की बार 400 पार का नारा ये बिलकुल वैसे ही है। जैसे बाजपेई जी के वक्त इंडिया शाइनिंग का नारा दिया गया थे। लेकिन पिछले कल की रिपोर्ट्स ये हैं। कि जो 171 की बात कर रहे थे वो 150 से नीचे पहुँच गये हैं। इतना करने के बावजूत जिस तरह से इन्होंने जो विश्व का सबसे बड़ा घोटाला साबित हुआ आथ के सामने मामला नियालय में भी हैं। जो इन्होंने चुनावी बॉंड के रूप में ऐसी ऐसी कंपनियां जिनका सालाना आमदन दो क्रोड और वो फंड दे रही हैं। चुनावी बॉंड खरीद रही हैं बात से जन्ता पार्टी के लिए 200 क्रोड के। तो जो बिशुप का सबसे बड़ा गोटाला करकर भी देश बदल रहा है। जिस तरह से महाल पूरव से पस्चिन तक उत्तर से दक्षिन तक। मैं और इंडिया किसान कॉंग्रस के नेशनल कॉडिनेटर के नाते विविन राज्यों में जाकर आया हूँ। मेरे पास चमू कश्मीर का भी परवार है। अन्य राज्यों में भी जाकर देखकर आया हूँ। जिस तरह से परिस्तितियां बदली हैं। और उसका कारण एक है। हमारे नेता राहूल गांदी जी का सीधा सपष्ट लोगों को बीच जाकर इनकी पोल खोलना। और दूसरा जन्ता को यह अभास हो गया कि यह सरकार जन्मत को प्रवावित करकर दुबारा सक्ता में आना चाहती है। लोगतंतर को खत्म करना चाहती है। इसलिए जो यह 400 पार का नारा है। यह मैं यकीन से कह सकता हूँ कि जब अंतिम चर्ण के चुनाव के बाद आपको प्रणाम आएंगे तो भारतिय जन्ता पार्टी 150 सीटों से नीचे तक सिम्टी हुई नजर आईगी। अंत में मैं एक संवेदना व्यक्त करना चाहता हूँ। जो भारतिय जन्ता पार्टी के कर्मट कार्य करता है। उनके प्रति मेरी संवेदना है। क्यूंकि वो कर्मट कार्य करता उनके पास हानुभूती भी मैं रखता हूँ। आज भाजपा का कर्मट कार्य करता मातर धरियां बिछाने पोस्टर लगाने और नारे लगाने तक सीमी तोकर रह गया है। जबकि 80 प्रतिशत नेता उनके सरके उपर कांगरस के जो हैं वो बिठादिये गए हैं। जितना कुडा कबार कांगरस का था आज भारतिय जनता पार्टी के कर्मट कार्य करताओं के सिर के उपर टोकर रूपी कुडा कबार लेकर जो है वो भारतिय जनता पार्टी के कार्य करता घूमने को आज जो हैं वो मजबूर हैं। मुझे उनसे दिल से संवेदना है सानुभूती है कि उन कारकरताओं के मन में क्या भीत रही होगी जिनोंने बरसों उन नेताओं के खिलाब बोला आज उनी का ही जंडा उठाकर उनको वोट मांगने के लिए जाना पड़ रहा है ये दुरभाग्या पूरुन स्थिति उस संग कठन कहता है इनी शब्दों के साथ मैं अपने वानी को ग्राम दूंगा आपका कोई प्रशन है तो मैं हाजिर हूँ सर्थ ऐसा क्या हुआ जिला हमिर्पुर में कि आपके कुछ लोगों को जिनको आपने कुड़ा ख़ार